अज़े देख रहे हो एपिसों नमर्स शिटी एड देख रहे है इसका नाव है वोमेंटम तिकने सुब आप इन सब्सक्राइट थिटा अब यह जो एकसोड एपिसों नमर्स शिटीसिक्स और एपिसों नमर्स शिक्स सेवन के उपर बेज एड़िया है मान लो आपका खतम हो गया, 80% concept आपक लिए रहा है, only 20% ही आपको समझना है तो जिम लोगों ने भी ये जो episode पढ़ रहा है, मैं वहाँ पे एक zoom कर वे चाल रहा हूँ कि आपने 66 और 67 episode देखे हुए, तो मैं यहाँ पे वो सारे point नहीं ले रहा हूँ जो मैंने already explain करके रखे हुए, तो आपने नहीं देखा, तो पहले वहाँ पे जाके आओ, वरना यह समझ में नहीं आए, ठीक है So, let's start today's episode number 68, which is momentum thickness So, momentum thickness का definition होता है, addies में all thickness that have to be added to compensate for reduction in momentum rate on account of bound layer performance So, अब इसको सिर्फ हमें पढ़ना ही गा, इसको समझना ही नहीं है, इसको समझने के लिए पर हम पूरा concept clear करेंगे और फिर महाँ आथ को पढ़ाऊंगा कि इसका meaning क्या होता है, ठीक है अब जैसे ही यहाँ पे plate के उपर बे pass होगा, तो हमें पता है कि यहाँ पे एक boundary layer form होगा है, ठीक है, तो यह आप जो देख रहे हो, that is boundary layer है अब यह boundary layer form होगा कि यहाँ पे एक velocity हम profile बना सकते है इस तरीके से ठीक है, अब यह जो boundary layer की यहाँ पे हमने velocity profile बना नहीं है, वहाँ पे हम एक elementary strip consider करते है यह जो आपने एक elementary strip, जिसकी थिकनेस हम लेके चलते है, dy, और width है वो unit, यानि one assume करेगी, ठीक है यहाँ पे जो velocity होगी, वो small u होगी, क्योंकि यह जो capital u गडा fluid है, यानि free stream velocity जैसे ही, यह plant की उपर में पास होगी, तो यह boundary layer फिनोमीना होगी, जिसकी मदल से boundary layer के अंदर जो भी fluid होगा, उसकी velocity में reduction होगा, जो हमने यहाँ पे small u गडा चला होगा, ठीक है So, let us find out यह जो strip है, अगर वहाँ पे मुझे वे momentum ढूनना है, momentum per second, यानि momentum rate ढून रहा हो, so momentum per second through that strip इतना होगा, को हमने पता है, momentum rate होगा, that is mass flow rate into velocity, so mass flow rate हमने पता है, जैसे मैंने तिछले episode में आपको बता है, mass flow rate का होगा, row into area, तो हमने यह जो thickness हो, dy लेके रखी हुए, यह और हमने width assume करी है, one, so this is one, so dy into one, इस तरीके से पूरी आपकी street पे three dimensional के अंदर, ठीक है, इसका आपको three dimensional viewing देखना है, इसका, पूरे चीज का, तो यह dy है, और यह कितना है, one, so यह हो जाएगा, dy into one, so area आपका होने वाला है, dy into one, तिको होगा, यह मैंने dy लिखा, velocity होगी into velocity रोगा, row u dy, mass flow rate, into velocity, वो तो मैं पता है, small u है, so mass flow rate into velocity हो जाएगा, row u square dy, ठीक है, momentum, अब मान लो, बच्चो, कि यह जो sam strip है, अगर यहाँ पे plate नहीं होती, अगर यह plate नहीं होती, तो यहाँ पे bound layer phenomena नहीं होती, तो यही sam plate के लिए, यही sam mass flow rate है, जो, यही sam mass flow rate के लिए अगर momentum मुझे ढूड़ना है, without plate, तो वो क्या होगा, so देखो बच्चो, same mass flow rate ले रहा हो, तो mass flow rate में कोई change नहीं आएगा, वो तो rho u dy ही रहेगा, लेकिन कहाँ पे change रहेगा, velocity में, क्योंकि यह momentum होता है, mass into velocity, अगर plate नहीं ले रहा हो, तो जो velocity होगी, वो क्या रहेगी, औ आपर capital U है, तो total reduction क्या हो, update की वज़ा से, total reduction हो, original minus this, so rho u, capital u dy, minus rho u square dy, so मैंने rho u common करके ले रहा हो है, तो यह आपको मिलेगा, पर यह जो हमें मिल रहा है, वो loss तो यह पूरे, यह छोटी strip के लिए हमन रहा है, हमें तो पता, यह boundary layer thickness कितनी होती, उसका value होती है, delta, तो यह delta तक यह पूरे reduction रहेगा, so total reduction का, हमें क्या रहना है, integration करना है, 0 to delta, so total reduction होगा, 0 to delta, समझ में आ रहा है, अब मैं क्या कर रहा हूँ, अब यह जो plate है, यह पूरी plate है, यह पूरी plate है, यह इसको मैं आप समझ लोगी, इसको यहाँ पर करें, माल लोगी, इसमें additional wall thickness में theta, एडि plate कर रहा हूँ, क्यों plate कर रहा हूँ, मैं आपको, मैंने पिछले भी episode में समझाय हुआ है, यहाँ पर भी समझा रहा हूँ आपको, कि यह जो velocity layer बनेगा, उसकी वज़ेशे क्या होता है, कि velocity different होती है, so आपको reduction होगा momentum के अंदर, मालों कि velocity profile नहीं बनती, बच्चों तो इस momentum loss है, उसको मैं compensate करना है, इसको compensate रहने के लिए, मैं यहाँ पे additional wall ठीकिने theta ले रहा हूँ, इसके उपर, क्योंकि इसके उपर, जो velocity होगी, वो सारी की सारी original होगी, capital U होगी, तो यह जो capital U होगा, यह जो loss है, same इतना loss, मालों कि आप माइनस 5 है, तो यह same loss को उपर compensate कर रहा ह इक पर plus 5 हो जाएगा, ठीक है, momentum, तो यह जो आपका compensate हुआ है, उसको cover कर लेगा, तो उसको cover करने के लिए, मैं यहाँ पे उपर एक theta इतना distance ले रहा हूँ, ठीक है, तो additional wall ठीकिने से theta ले के रखी है, तो additional wall ठीकिने से theta ले के रखी है, वहाँ पे momentum कितना होगा, तो वहाँ इन्टू क्या होगा, velocity, velocity कहांगी capital U हो, कि हमने यह bound layer के उपर लेंके रखा हुआ है, तो यह तो सिर्फ masculine होगा, into velocity, यानी into U, तो यह highlight आपका rho theta capital U से, समझ में आ रहा है, कैसे आ रहा है, तो यह हमने यहाँ पेसली additional wall ठीकिने से रहे, कि यह जो low से उसको cover कर सके, ता कि यह आपे मैंने loss word क्यों लिखा हुआ है, loss of momentum, for a second at theta, क्योंकि यह जो loss है ना, वही loss उसको उपर दिखा रहा है, लेकिन वो close में होगा, क्यो गेन होगा, तो यह इसको compensate करते है, इसलिए मैंने loss word का उसको माल किया हुआ है, loss of momentum, तो अब इस जोनों कम equate करते है, equation 1 और equation 2 को, तो subject बनाना है, so यह क्या है, u, u minus u है, तो नीचे u square जाने तो आपको इस तरीके से आपका simplified form मिलेगा, तो यह जो आपको दिखा रहा है, इसको बोलते है, momentum, thickness, गर आप इसको इतना उपर एड़ करोगे, तो आपको यह जो loss हुआ है, momentum, जो भी आपका loss हुआ है, उसको आप compensate कर सकते हो, तो इसको बोला जाता है, momentum, thickness, ठीके, I hope आपको लेक्च्चर समझ मायाँगा, समझ मायाँख करें इसको like और subscribe और आज़िड़ करें